हाय, इस video में हम पढ़ेंगे URBANISATION TRENDS AND IMPLICATIONS ON DEVELOPMENT। Okay, तो देखिए सिंस 1991 से मेनली सभी स्टेट में, ओके, देश के सभी स्टेट में जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। ओके, मिलियन प्लस पॉपुलेशन हो गई है सिवाय तमिलनाडु स्टेट के। तो जैसे स्टेट हो गए बिहार, उड़ीसा, राजस्थान, ये जो तीन स्टेट है इनमें जो पॉपुलेशन बढ़ी है, ओके, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इन तीनों स्टेट में मेनली जो अर्बन पुवर्टी है, ओके, अर्बन गरीबी है, वो सबसे ज़्यादा बढ़ी है। तो ये जो जिस तरह से 1991 से जो पॉपुलेशन बढ़ी है अलग-अलग स्टेट्स के सिटीज़ के अंदर, तो इससे हमें ये भी समझ में आता है कि कुछ स्टेट में क्या हुई है, पॉपुलेशन तो बढ़ी है लेकिन उसी समय गरीबी भी बहुत बढ़ चुकी है। ओके, मतलब अर्बन एरिया के अंदर पुवर्टी भी बहुत बढ़ चुकी है, जैसे बिहार, उड़ीसा और राजस्थान। तो ये सब किस लिए हुआ है? क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंज हो गई, टेक्नोलॉजी का एडवांसमेंट हुआ, मेनली इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया। इंडस्ट्रियलाइजेशन होने से क्या हो गया मेनली, और टेक्नोलॉजी चेंज होने से क्या हो गया, लोग जो है वो रूरल एरिया से ओके ट्रांसफ़र होके अर्बन एरिया में फॉर द मेनली एम्प्लॉयमेंट के लिए क्या हुए, वो मूवमेंट हुआ है उनका। ओके, तो देखिए जो सेंसस का डाटा है 2011 का, वो क्या बोलता है कि 377.10 मिलियन जो है ना लोग वो अर्बन पॉपुलेशन में ऑलरेडी जी रहे, ओके, और ओवर द 7935 ओके टाउन्स और अर्बन्स एग्लोमेटेशन, ओके एग्लोमरेशंस। तो जो 377.10 मिलियंस जो अर्बन पॉपुलेशन है ये मेनली स्प्रेड है 7935 टाउन्स में। ओके, तो अर्बन पॉपुलेशन जो है ये ग्रो हो रही है बहुत हाई रेट से, ओके, then the जो रूरल पॉपुलेशन है और टोटल जो पॉपुलेशन है इससे कहीं ज़्यादा क्या हो रहा है, अर्बन पॉपुलेशन बढ़ रही है। तो high percentage growth in the urban area, okay, because of the mainly this technological advancements and industrialisation. तो 1901 में मेनली 11% जो है, ओके, 11% अर्बन पॉपुलेशन थी, अभी 2011 में 31% हो गई। तो हम समझ सकते हैं किस तरह से जो चैलेंजेस है और जो मेनली अपॉर्चुनिटीज है, okay, for the development of the urban areas, okay, ये मेनली सरकार के सामने है। ओके, चैलेंजेस भी है और अपॉर्चुनिटीज है फॉर द development के लिए। तो इस तरह से मेनली जो URBANISATION हुआ है, ठीक है, इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा इम्प्लीकेशन है फॉर द development के ऊपर। तो नेक्स्ट video में will going to cover the role of cities, cities का क्या रोल है। Okay, so that's all for this video, thank you, bye bye.